Hello students, welcome to the class. Myself babli jaiswal, I am your English teacher. As you all know, today is Monday. आज मंडे है, सो आज हम लोग का हेड स्टार के बुक का टर्न है। सो लास्ट क्लास में, प्रीवियस क्लास तो ग्रामर की थी, बट जब हमारा टर्न था हेड स्टार यानी कि वेंसडे को हम लोग हेड स्टार में एक नया चैप्टर स्टार्ट किए थे, चैप्टर एट जो था द ट्री स्पिरिट यानी पेड़ की आत्मा, पेड़ में रहने वाली आत्मा। सो, इसका स्टोरी मैं आप लोग को पढ़ाई थी, हाफ स्टोरी, और हाफ स्टोरी उसके आगे पढ़ेंगे, बट पहले उसके पहले एक बार रिकॉल कर लेंगे कि क्या हम लोग पढ़ लिए हैं। सो, सबसे पहले क्या था, पेज नंबर फर्स्ट जो आप पिक्चर देख पा रहे हैं कि आप कैसा पेड़ लगाएँगे और ये सारे तो आपने पढ़ लिए थे। फर्स्ट में मैं आपको बताई थी कि फॉल्क टेल किसको कहते हैं, ऐसी कहानियाँ जो स्थानीय किसी जगह पे फेमस होती है, ऐसे ही लोग मानते हैं कि हाँ ये था, यहाँ पे एक राजा थे, उसको फॉल्क टेल कहते हैं। उसके बाद हम लोगों ने स्टोरी का फर्स्ट जो 55 पेज नंबर पे टू पैराग्राफ दिए हैं उसको पढ़े थे, जिसमें क्या जाने थे कि एक राजा था जो एक ऐसा महल बनाना चाहता था जिसका कि सिर्फ एक कॉलम हो और एक कॉलम पे एक पूरा एक पिलर पे उसका पूरा पैलेस हो, ऐसा महल हो। उसने अपने मंत्री को भेज देता है, उसके मंत्री लोग वापस आते हैं, बोलते हैं कि बहुत सारे पेड़ है, बहुत सारे बड़े बड़े स्ट्रॉन्ग पेड़ है, लेकिन उतने को हम लोग यहाँ तक कैसे ला पाएँगे। तो फिर वो बोलता है कि अच्छा ठीक है, आप कोई एक हमारे गार्डन से भी, गार्डन से ही ऐसा पेड़ चूज़ करिए जिसको जो कि स्ट्रॉन्ग इनफ हो हमारा महल बनाने के लिए। तो वो लोग जाते हैं और एक सॉल्ट ट्री को चूज़ करते हैं, ठीक है, जो कि बहुत ब्यूटीफुल सॉल्ट ट्री रहता है और पास के जो गांव के लोग रहते हैं उसका पूजा करते हैं, लोग गार्लैंड लेके आते हैं, दिया लेके आते हैं। क्यों? क्योंकि उसमें एक आत्मा रहती थी। और जो सॉल्ट ट्री रहती, जो फॉरेस्टर रहते हैं वो लोग सॉल्ट ट्री को बोलते हैं कि आप सात दिन के अंदर हट जाइए वरना हम लोग काट देंगे। तो सॉल्ट ट्री बोलती है, को सबको समझ में आता है कि हाँ ये सब क्या हो रहा है। उसके पत्ते जो है वो विस्पर करने लगते हैं, भुनभुनाने लगते हैं। और जैसे ही वो बोलती है कि मेरे आसपास जो छोटे-छोटे पेड़ निकल रहे हैं, छोटे-छोटे जो पौधे जो अभी बढ़ रहे हैं पेड़ के नीचे, उसका बीच से, जिसको कि वो अपने बच्चे बोलती है, जिसके जो नए पौधे होते हैं उसको बच्चे बोलते हैं, वो अगर मुझे काटा जाएगा तो वो मर जाएँगे। मुझे मर, राजा को बोलना चाहिए कि ये आपका फैसला सही नहीं है, ठीक है। सो इसके बाद जो ये पैराग्राफ है, the as the whisper died away the spirit thought this must be not allowed, I must visit the king and try to make him change his mind. यहाँ तक हम लोग पढ़ लिए थे कि वो जो स्पिरिट है, वो जो आत्मा है, वो सोचती है कि ऐसा तो नहीं होना चाहिए, ये नहीं कटना चाहिए, हमको ज़रूर ही राजा के पास जाना चाहिए और पूछना चाहिए राजा से, उनको कन्विंस करना चाहिए कि वो अपना फैसला बदल दें, इस तरह हमको, मुझे ना काटें। सो that night यहाँ से पढ़ना है हम लोग को आज। सो चलिए, I hope आप लोग की पूरी कहानी रिकॉल हो गई होगी। अब स्टार्ट करते हैं। That night while the king was slept asleep, a shining figure come to him in a dream and spoke in soft voice. उसी रात एक शाइनिंग अपीयर, एक शाइनिंग फिगर, चमकता हुआ फिगर राजा के सपने में आता है और बड़े ही सॉफ्ट वॉइस, बड़े ही मधुरता के साथ बहुत ही अच्छे आवाज़ में वो बोलते हैं। शाइनिंग फिगर मीन्स कि आप लोग ऐसे जादू वाला देखते हैं या फिर जब भी हम लोग महाभारत देखते हैं या कृष्णा देखते हैं तो उसमें भी दिखाया जाता है कि ऐसे चमक साइन आता है और फिर वहाँ पे एक भगवान जी आ जाते हैं। या फिर स्टोरी हम लोग शाइनिंग वाला देखते हैं, स्टोरी देखते हैं भूत वाला या फिर जादू वाला, तो ऐसे चम चमकता है कुछ और फिर वहाँ पे एक लड़का लड़की जो भी रहते हैं वो आ जाते हैं। तो वैसे ही शाइनिंग अप होता है और वहाँ पे एक फिगर आता है, एक इंसान जैसा आकृति आती है। आप पिक्चर में भी देख पाएंगे। पिक्चर में देखिए, ये तो राजा और मंत्री है, ये देखिए ऐसे बनी हुई है। ये क्या है? ये है ट्री स्पिरिट, जो कि यहाँ पे ऐसे शाइनिंग फिगर आ जाती है और वो उनसे बड़े ही मधुर वॉइस में, बहुत ही अच्छे वॉइस में बोलती हैं। I am the spirit of sal tree. क्या बोलती हैं? I am the spirit of sal tree. मैं सॉल पेड़ में रहने वाली आत्मा हूँ। O king, I was free as breeze, but today I learn of your plan to cut me down. राजा से बोलती हैं कि ओ राजा, मैं तो इतनी आज़ाद हूँ जितना कि ब्रीज मीन्स हवा ना, उत, जितना हवा फ्री होता है, जितना हवा आज़ाद होता है, मैं भी उतनी ही आज़ाद हूँ। लेकिन टुडे, आज मैंने लर्न मीन्स यहाँ पे याद करना नहीं है, ठीक है, आप लोग जनरली लर्न मीन्स लगा लेते हैं याद करना। मैंने सुना, मैंने आपके प्लान के बारे में जाना, आपने जो प्लान बनाया है मुझे काटने का। I have to come to beg you change your mind. Beg मतलब विनती करना ना, किसी से रिक्वेस्ट करना। तो मैं यहाँ पर आई हूँ आपसे रिक्वेस्ट करने कि प्लीज़ आप ये जो अपना डिसीजन है उसको चेंज कर दीजिए। मुझे काटने का जो आपने प्लान बनाया है, जो निश्चय किया है, वो अपना ये फैसला आप बदल दीजिए। मैं इसको इसके लिए आपसे प्रार्थना करने यहाँ पर आई हूँ।
No I can not answer the king. राजा क्या उत्तर देते हैं? नहीं, मैं नहीं चेंज करूँगा अपना फैसला। Your is the only tree in our park strong enough to support palace. ठीक है, क्या क्यों बोलते हैं कि मैं अपना फैसला नहीं चेंज करूँगा? क्योंकि आपका ही वो एक इकलौता पेड़ है, यानी सॉल ट्री ही वो इतना स्ट्रॉन्ग इनफ मीन्स पर्याप्त ना, स्ट्रॉन्ग मीन्स मजबूत, इतना मजबूत है जो कि मेरे पैलेस, मेरे महल को सपोर्ट कर सके। मीन्स वो जो एक पिलर पे बनाना चाहते थे, ये सॉल ट्री इतना मजबूत था जिसका वो पिलर बन सके। ठीक है, therefore therefore I must have it, इसलिए मुझे ये करना ही पड़ेगा, मुझे आपको काटना ही पड़ेगा। कौन बोल रहा है? राजा बोल रहे हैं। ठीक है, ये देखिए स्पिरिट आई है राजा के सपने में, उनसे बात कर रही है, तो वो बोलती हैं प्लीज़ आप मुझे मत काटिए, मैंने आपका प्लान सुना, आप मुझे काटने वाले हैं। तो राजा बोलते हैं कि नहीं, मैं तो आपको काटूंगा क्योंकि आप ही एक इकलौती ट्री हैं जो कि मेरे महल को सपोर्ट दे सकती हैं। आपका ही ट्री मेरा इकलौता ट्री है, आप ही इकलौती ट्री है नहीं। O king said spirit, for a thousand or year of the for a thousand years the people of many villages have worshipped me. फिर वो ट्री स्पिरिट क्या बोलती है कि वो राजा हजारों साल से जो कई गांव के लोग हैं वो मेरा पूजा करते हैं। The bird have nests in me, बहुत सारी चिड़िया लोग मुझ में यानी सॉल ट्री में अपना घर, अपना नेस्ट, अपना घोंसला बनाई है। Against my trunk man can rest glad to glad of the cool breeze cool shade. मेरे शाखाओं के नीचे मनुष्य, आदमी औरत जो है वो लोग छाया लेते हैं और ठंडी ठंडी छाया लेते हैं, मीन्स पेड़ के नीचे बैठ के रेस्ट करते हैं और ठंडी छाया लेते हैं। सो इस तरह से वो प्लीज्ड करती हैं, राजा को प्लीज्ड करती है, मीन्स मनाने की कोशिश करती। ट्रू सेड किंग, राजा बोलते हैं कि हाँ आप एकदम सही कह रही हैं। All true enough good sal spirit, but I can not spare you, I can not change my mind. राजा बोलते हैं कि हाँ आप जो सब कह रही हैं वो सब सही है, आप जो भी कह रही हैं वो सब अच्छी बात है, but I can not spare you means मैं नहीं छोड़ सकता हूँ आपका ये पेड़ और मैं अपना फैसला नहीं बंद कर सकता, नहीं चेंज कर सकता हूँ, सॉरी बंद कर सकता हूँ नहीं, मैं अपना फैसला चेंज नहीं करूँगा, मैं जो डिसीजन लिया हूँ मैं वो डिसीजन पे ही रहूँगा, यानी मैं आपका ही ट्री काट कर अपना महल का जो पिलर है वो बनाऊंगा। The tree spirit blow her head and spoke, then mighty king grant me once one request उसके बाद जो ट्री स्पिरिट थी, वो पेड़ की जो आत्मा थी, वो blow her hand and spoke उनका सर झुक जाता है और फिर वो बोलती हैं कि अच्छा तो माइटी किंग जो दयालु राजा है प्लीज़ मेरे पे एक कृपा करिए, मेरा एक रिक्वेस्ट सुन लीजिए। Please fell me in three part fell me means गिराना ना, काट कर गिराना। जब आप मुझे काटेंगे तो मुझे थ्री पार्ट में काटिए। वन एक टाइम में मत काटिए, तीन भाग में तोड़ के फिर काटिए। First cut away the green part पहले जो ग्रीन ग्रीन जितने पार्ट है मेरे ब्रांचेस उनको काट दीजिए। नेक्स्ट कट माई मिडिल फिर बीच का जो मेरा एक बड़ा सा उसको क्या बोलते हैं, तना, उसको काट दीजिए। With its hundred strong arm and stand जब बीच का तना काटेंगे तो उसके छोटे छोटे जितने भी आर्म यानी पेड़ के हाथ यानी जो उसके ब्रांचेस है वो सब कट जाएँगे। Last of all cut down my trunk और लास्ट में मुझे एकदम नीचे से काट दीजिए। This is a strong request said said the king और फिर राजा स्ट्रेंज सॉरी स्ट्रॉन्ग नहीं है स्ट्रेंज स्ट्रेंज मीन्स अजीब। राजा सोचने लगता है कि ये कैसा अजीब रिक्वेस्ट है, कोई खुद को तीन बार तकलीफ़ पहुँचाने का कैसे सोच सकता है? अगर मैं इसको एक बार में काट देता तो इसको एक बार ही तकलीफ़ होती और ये एक बार में कट के गिर जाती, पर ये खुद ही कह रही है कि मुझे तीन बार तकलीफ़ दो और तीन बार में काटो, ठीक है? I have never heard of anyone who wish to suffer three time राजा बोलते हैं, मैंने कभी नहीं सुना था कि कोई ऐसा होगा जो तीन बार तकलीफ़ सहना चाहेगा। ये कैसा अजीब रिक्वेस्ट आप मुझसे कर रही हैं कि मैं आपको एक बार में काट के तकलीफ़ ना दूँ, बल्कि तीन बार में काटूं, ठीक है? कौन कहता है? राजा। My family has grown around me then salt tree कहती है कि मेरा पूरा परिवार जो है वो मेरे आसपास ग्रोन यानी पल बढ़ रहे हैं, उनका भरण पोषण हो रहा है, वो बढ़ रहे हैं। एक बड़ा पेड़ जब भी होता है तो उसके नीचे देखिए छोटे छोटे बीज गिरते हैं तो उसके नीचे छोटे छोटे उसी पेड़ का और भी बहुत सारा पौधा निकलने लगता है। सो वो यही बोल रही है कि मेरा पूरा जो परिवार है वो मेरे अराउंड चारों तरफ़ ग्रोन यानी पल पोस रहा है। Dozen of young salt tree have sprung from me बहुत सारे डजन मीन्स दर्जनों, दर्जन यानी बारह, यानी कि दर्जनों छोटे छोटे जो नवजात सॉल्ट्री है छोटे छोटे जो नवजात पौधे हैं, वो मेरे आसपास चारों तरफ़ अभी बढ़ रहे हैं, फैले हुए हैं। They depend on me for shade और वो सब छाया के लिए मुझ पे आश्रित हैं। डिपेंड यानी निर्भर होना, निर्भर हैं। If you cut me one mighty stroke my weight would certainly crush all my little ones to death और अगर आप मुझे एक बार एक गहरे प्रभाव से, एक गहरे स्ट्रोक से, एक बार में जोरदार कट से काट देंगे तो मेरे इतना भारी हूँ और मेरा जो वेट है, मेरा जो वज़न है, उसमें दब के छोटे छोटे जो पौधे हैं वो सब मर जाएँगे। But if I suffer the stroke three time and fall in three pieces some of the little one may escape लेकिन अगर आप मुझे तीन बार काटोगे और मैं तीन बार अगर आपका प्रहार जो हो उसको सह लूँगी तो हो सकता है कि कोई एक दो मेरे जो बच्चे हैं, जो छोटे छोटे पौधे हैं, वो स्केप यानी बच जाए, वो ना मरे। Do you grant my prayer फिर वो पूछती हैं कि क्या आप मेरे इस रिक्वेस्ट को, मेरे इस प्रार्थना को स्वीकार करते हैं? राजा से बोलती हैं। Yes I do said the king as the tree spirit faded away राजा बोलते हैं हाँ ठीक है, मैं आपकी ये प्रार्थना स्वीकार करता हूँ। और जैसे ही राजा ये बोलते हैं, जो ट्री स्पिरिट थी फेडेड अवे यानी चली जाना, वो वहाँ उनके सपने से वापस चली जाती हैं बहुत दूर, ठीक है। Next morning the king call the minister and his forester अगले दिन सुबह राजा जो है वो अपने मंत्री और सारे फॉरेस्ट अधिकारी को बुलाएँ। He told them that he had change his mind और उन्होंने उन सब लोगों को बताया कि वो जो अपना फैसला लिए थे वो उसको बदल चुके हैं, बदलना चाहते हैं या बदल दिए हैं। The column of the new palace would be build of stone not wood और क्या फैसला किए वो? कि एक कॉलम वाला ही महल बनेगा, लेकिन वो जो कॉलम है, वो जो पिलर है, वो अब पत्थर का बनेगा, ना कि लकड़ी का बनेगा। ठीक है? कौन बोलता है? राजा बोलते हैं, यानी कि जो सॉल्ट्री रिक्वेस्ट करने आई थी, वो उनके रिक्वेस्ट को एक्सेप्ट कर लेते हैं। This is because a very noble spirit live in the salt tree he said और ऐसा मैं क्यों कर रहा हूँ? मैं ना, मैं अपना जो फैसला है वो क्यों बदला? क्योंकि नोबल यानी बहुत ही अच्छी, बहुत ही रेस्पेक्टेड बहुत ही अच्छी आत्मा एक सॉल्ट्री में रहती है। उन्होंने ऐसा बोला, उसके वजह से ही मैं अपना फैसला बदल रहा हूँ। अभी मेरा महल जो है वो एक कॉलम का ही बनेगा, बस फ़र्क इतना रहेगा कि अब वो कॉलम जो है वो लकड़ी का ना होकर वो पत्थर का कॉलम होगा। सो इस तरह से ये जो स्टोरी है वो एंड होती है। बहुत ही अच्छी स्टोरी थी। I hope आप लोगों को पसंद आई हो। सो नेक्स्ट क्लास में हम लोग इसके एक्सरसाइज और क्वेश्चन आंसर को डिस्कस करेंगे। तब तक के लिए आप लोग जितनी भी हर पेज में अगर आप देखेंगे तो ऐसे रेड एक तरफ और एक तरफ ब्लैक करके वर्ड मीनिंग दिए गए हैं, क्योंकि आप लोग हिंदी टू इंग्लिश लिखते हैं। सो आप लोग एक साइड इस साइड ऐसे सारे वर्ड्स उतार के रखेंगे और मीनिंग मैं बता दूँगी, लिखवा दूँ, लिख के सेंड कर दूँगी पीडीएफ में, या फिर अभी भी बता देती हूँ, जिनको याद रहेगा तो वो सुन के लिख सकते हैं, ठीक है।
देखिए पेज नंबर 55 पे टू वर्ड मीनिंग है। फर्स्ट है फॉरेस्टर यानी कि जंगल के अधिकारी, ठीक है। फॉरेस्टर कौन हुआ? जंगल के अधिकारी। तो यहाँ पे हम लिख देंगे जंगल, जंगल के अधिकारी, ठीक है। नेक्स्ट है ह्यू गिग्नेटिक। गिग्नेटिक का यहाँ पे देखिए ह्यूज दिया गया है, जो कि उसका सिनोनिम है ह्यूज मीन्स विशाल। क्या लिख देंगे? विशाल यानी बहुत बड़ा, ठीक है। नेक्स्ट पेज नंबर 56 पे चलेंगे। 56 पे भी दो वर्ड मीनिंग है। फर्स्ट है have sprung up around us. Around us यानी उनके चारों तरफ उगना। देखिए हैव ग्रोन अराउंड अस, उन हमारे चारों तरफ उगना। नेक्स्ट है dead away. Dead away, faded away यानी कि मरकर चले जाना, मर जाना, ठीक है। Next page number, next page number का जो वर्ड मीनिंग है इसमें आपको नहीं दिख पा रहा होगा, लेकिन अगर आप अपना अपना बुक खोलेंगे तो 57 पे एक वर्ड मीनिंग है जो कि है फेल मी। वर्ड मीनिंग क्या है? Fell me, F E double L और M E, fell me. Fell me का मीनिंग क्या हुआ? मुझे काट के गिराना, ठीक है। मी यानी मुझे, फेल माने गिर जाना और कट मी डाउन यानी मुझे काट देना, क्योंकि स्टोरी से रिलेटेड हम लोग में लिखेंगे तो कौन बोला था कट मी डाउन, मुझे काट के गिराना? ट्री स्प्रिट बोली थी। इस तरह से सारे वर्ड मीनिंग आप लिख लेंगे। नेक्स्ट क्लास में हम लोग इसके ट्रू फॉल्स और जो भी क्वेश्चन आंसर है और ग्रामर है उन सबको डिस्कस करेंगे। तब तक वर्ड मीनिंग लिख के सेंड करिए और पढ़ते रहिए। Thank you.